गुर्ण मॉनी फ्रेंट्स आप सभी का बहुत वस्वागत एक पर फिर से जौस्टेडे में तो फ्रेंट्स आज है बीस सगस्त और आज की मोस्ट इंप्रेंट जो भी क्रेंट अफेंट बनती है वहां हम आपके लेके आज चुके हैं आप लोग को जैसे की पता आया अपना एक सेसन चलता है जो की एटरिधे होता है संडे हो या मंडे आपकर जो ये 5 a.m में में आपको क्लास चलता है जो कि अकरने की चैप्रमार किस राज के मुखमंत्री थे तो फिंट्स आपको बता दू यह जगरनाथ मिस्र यह पुर्व मुखमंत्री थे आपको बताना यह किस राज के मुखमंत्री थे फिंट्स इसकी राइट आंसर जो होगी वह यह नंबर यानि की बिहाड इसकी correct answer होगी बिहार के जो है जगरनाथ मिस्र जो थे वह पुर्व मुखमंत्री रह चुके थे उनका हाली में नीधन हो गया है फेंट्स आपको बता दू कि ये बिहार के जो है तीन बार मुखमंत्री रह चुके हैं जगरनाथ मिस्र और ये जो है पहली बार बने थे उनेश्व 75 और इस भी में दूसरी वर उनेश्व 80 में और तीसरी वर जो है ये एक बर्स के लिए बने रहे थे उनेश्व 89 से उनेश्व 90 के बीच ठीक है फेंट्स तो नेक्स कोचन देख लेते हैं किस देश ने यू टुवेल्व एसी आई टैनिस टीम चेंपियनसीब का किताब जीता है आपको बना ना इसकी राइट अंसर क्या होगी यू टुवेल्व एसी आई टैनिस टीम चेंपियनसीब का किताब किस देश ने जीता है तो इसकी राइट अंसर जो हो जाएगी भारत ने जीत लिया है तो फिंट से आपको बता दू इसी से डिलेटेट कुछ परशन यह जो है वह कजाकिस्तान में हुआ था यानि की यू टुवेल्थ एसी टैनिस जो चेंपियनसी फोड़ाई थी वह कजाकिस्तान में हुई थी और किस ने हडाय था और किस टीम को तो भारत ने जो है वह चीनी टाइपो टीम को जो हडा करी है खिताब जो है अपने नाम किया है ठीके फ्रेंट्स तो नेक्स्ट कोचन देख लेते हैं हाली में राष्टपती ने किस राजे में भूमिगत बंकर संगरहालय का उधगातन किया है आपको बताना है हाली में जो है राष्टपती रामनाथ गोविन उन्होंने किस राजे में बंकर संगरहालय का उधगातन किया ह इसकी राइट आंसर आपको बतानी है तो इसकी राइट आंसर जो हो जाएगी सी नमबर यानि की महाराष्ट महाराष्ट में रामनात गोविन ने जो है वह भूमिगत बंकर संग्रालय का उद्गाटन किया है और फ्रेंड्स यह जो है महाराष्ट में कहां पे उद्गाटन कि किया गया है यह संग्राले कहां है तो आपको बता दू महाराष्ट के मुंबई के राजभवन में यह जो है संग्राले का उद्गाटन किया गया है ठीक है फिर्ट्स नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं किस देश ने जलवाई परिवर्तन के कारण खत्म हुए पहले गलेसियर औक जो कुल अश्मर्न उत्सब मनाया है तो इसकी टाइट अंसर आपको बतानी है तो वह कौन सा देश है जो की अग्जलुक के लिए जो है वह अश्मर्न उत्सब मनाया है तो इसकी राइट अंसर हो जाएगी आइलेंड फिर्ट्स यहां पे आप लोग थोड़ी सी मैनेज कर लिजे है क्योंकि यहां पर टाइपिंग में गलत हो चुकी है यहां पर जो है वह आईलेंड हो जाएगी ठीक है तो आप मेरे स्कीन पर भी देख सकते हैं सूध में लिखा हुआ है तो आईलेंड जो है वह एकजोलिक के लिए जो है आश्मर्न उत्सब मनाया है ठ कि आईलेंड के जो है वह परदानवंत्री कौन है तो आईलेंड के जो है परदानवंत्री कैटरीन जेको बस डाडिक है और यहां की जो है राजधानी यानि कि आईलेंड की राजधानी जो है वरडिक जाविक है ठीक है तो यह कुछ more important question इससे बनती है वह आपको याद लेते हैं हाल ही में किस सहर में टीचर एजुगेशन पर अंतराश्टी सम्मेलन का उद्धा उद्धाटन किया गया है आपको बताना है कि हाल ही में किस सहर में टीचर एजुगेशन पर जो अंतराश्टी सम्मेलन का उद्धाटन किया गया है तो इसकी राइट अंसर क्या हो ज जाएगी नई दिली नई दिली में जो है वह टीचर एजुकेशन पर जो अंतराश्टी सम्मेलन का उद्गातन किया गया है और बता दूँ कि केंद्री ये मानव संसाधन विकास समंत्री ने नई दिली में जो टीचर जर्नी ऑफ एजुकेशन लोकल टू गलोबल के नाम से य अस्थापना जो है वह निशनल कांसिलिंग आफ टीचर एजुकेशन द्वाड़ा जो है उन्हें इस सब पंचानवे सिवि में किया गया था और आपको बताना है केंद्री ये मानव संसाधन मंत्री कौन है तो इसकी जो है केंद्री मानव संसाधन और विकास मंत्री जो है रमेश पोखरियाल जो है वह केंद्रिये मानव संसाधन और विकासमंतरी बड़तमान में अपने देश के हैं तो नेक्स्ट कोशन देख लेंगे UAE भारत के किस व्यक्ति को अंडर ओफ जायद से समानित करेगा तो सबसे पहले बात अगर करें UAE का संयुक्त अडव अमिरात ने भारत के किस व्यक्ति को ओडर ओफ जायद से समानित करने का वरने लिया है अडर ओफ जायद जो है एक पूरुस्कार है जिस तरह से अपने देश का यानि के भारत देश का सर्वोच्य सम्मान जैसे भारत रंप है उसी तरथ UAE का यानि कि सहुक्तर अडव-अमिरात का जो है सबसे महतपुर्ण जो एवार्ड है वह है order of जायद तो उस एवार्ड से किसे सम्मानित किया जाएगा भारत के वह व्यक्ति है तो आपको पताना है इसकी right answer B हो जाएगी परधान मतरी नेरेंद मोदी को जो है order of जायद से जो है सम्मानित किया जाएगा और ये जो है और अरव अमिराद भारति को चिर्णागरी के पुर्षकार और ऑप जायद से सम्मानित करेगा और आपको बता दू इसी से कुछ रिलेडेट कोशन यह पुर्षकार जो है नेरें दिया जाएगा और यह सम्मान जो ही UAE के संस्थापक यानि की पिता सेख जायद बिन सुल्तान अल्ह नाहियान के नाम पर दिया जाता है आपको बता दू इन्हों नहीं UAE का अस्थापना किया था साथ ही आपके एक्जाम आप्टे एंटेव्यू से बता दू कि UAE की डालधानी अबुधा भी है और वहां की मुद्रा दिरहम है ठीक है फिस्ट आपको यह कुछ महत्पुन कोशन याद रखनी होगी नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं हाल ही में भारत के किस राज्य में मचली की पांच परजाती की खोज की गई है तो भारत के किस राज्य में जो है पांच परजाती की खोज की गई है तो इसकी राइट आंसर हो जाएगी डी नंबर जो कि अर्णाचल परदेश में जो है मचली की पांच नई परजातियों का खोज किया गया है ठीक है फेंश्ट और आपको बता दू कि अर्णाचल परदेश के मुखमंतरी कौन है तो पेमा खांडू जो है वहां के मुखमंतरी है और राजपाल बीडी मिसराजी है ठीक है फेंश्ट चलतें नेक्स कोशन की और विस मानवतावादि दिवस किस दिन को मनाया आ जाता है आपको बता दू फेंश्ट कि ये परतेक बरस बीडी नमबर हो जाएगी 19 अगस्त को जो है वह विश्ल मानवतावादी दिवस मनाया रहता है और आपको बताना है डवलू एचो का मुख्याल कहा है तो डवलू एचो का मुख्यालो जो है वह जनेवा सुट्जर लेंड में है और इसके महानिर्देशक जो है वह ट्रेडोस अदनोम धोवारियास है ठीके फैंट्स और आपको बता दू कि यह जो है समरपित है 29 अगस्त 2003 को जो है बगदाद और इराक और संयुक्त राष्ट के मुख्याले पर बंबारी की गई थी उसी के लिए जो है यह समरपित है ठीके फैंट्स तो यह आपको कुछ इंपोटेंट फैक्री जो है याद रखनी है चलिए नेक्ट कोशन देख लेते हैं हाल ही में किस राज्य में इसकूल फगडावा योजना शुरू किया गया है भारत के किस राज्य में है इसकूल फगडावा योजनाफी की शुरू किया गया है उसकी राजपाल को बताना आल राजपाल कोन उसका है फ़्र बादनाव के राजपाल है चलिए फिंड नेक्स कोशन देख लेते हैं हाल ही में खयाम जी का निधन हो गया, वह किस छेतर से संबंधित थे, आपसन आप देख सकते नीचे, संगीत गी नेता, फिल्म, निर्वाता, डॉक्टर, तो इसमें आपको राइट अंसर बता नहीं है, ये जो है, वह संगीत गी थे, भारत के एक महान, संगीत गी थे, खयाम जी का ये निधन हो गया है, और ये जो है, संगीत गीत है, और इनकी उम्र जो है, वह बिरानवे वर्स थी, ये कुछ आपको याद रखनी है, महत पुन चीज, और इन्हें जो है, पद्म भूसन, एवं संगीत नाटक, एकादमी पुर्सकार से सम्मानित किया गया था, ये बहुत ही, ब्याख्यात संगीत गीत है, तो आपको ये याद रखती होगी, फिंट्स, आजगी जो है, लास्ट कोस्चन यही थी, आई होप, कि ये वीडियो आप लोगो पसंद आई, अगर पसंद आई, तो लाइक से और सब्सक्राइब ज़रूर किये, तब तक के लिए धन्यवाई, हाई पसंद के लिए संद आए करते हैं,